Hello and welcome back to my YouTube channel, hope you are all doing well. तो देखो आज हम हिस्ट्री के कुछ क्वेश्चंस को यहाँ पर डिस्कस करेंगे। इससे पहले हम पार्ट 26 यानी कि 26 वीडियोस ऑलरेडी डिस्कस कर चुके हैं, जिनमें हमने सिर्फ और सिर्फ हिस्ट्री के क्वेश्चंस को डिस्कस करके रखा हुआ है। तो अगर आपने वो वाली वीडियोस अब तक नहीं देखी है तो इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में जाएं, वहाँ पर हिस्ट्री क्वेश्चंस करके लिंक दिया गया होगा, उस लिंक पर क्लिक करके आप उन वीडियोज़ को देख सकते हैं। बाकी आज हम पार्ट नंबर 27 को डिस्कस करेंगे और इन क्वेश्चंस को हम बिल्कुल डिटेल में डिस्कस करेंगे। बाकी अभी तक अगर आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब कर दें, साथ में बेल आइकन को जरूर प्रेस करें, साथ में इस वीडियो को लाइक जरूर कर दें। सो क्वेश्चन नंबर हमारा 121 है, which has the earliest plotted field in the world. तो विश्व की सबसे पुरानी जोती गई भूमि क्षेत्र कौन सी है? तो वो है कालीबंगन। ऑप्शन डी देखो यहाँ पर बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा। अब देखो कालीबंगन किस स्टेट में पड़ता है ये आपको पता होना चाहिए। तो कालीबंगन पड़ता है राजस्थान में। ओके, तो ये प-, पड़ता है राजस्थान में। अच्छा, कालीबंगन से एक क्वेश्चन पूछा जाता है कि क्या कालीबंगन एक हड़प्पन साइट है या फिर नहीं है? तो देखो आपको बिल्कुल नोट रखना है कि कालीबंगन एक बिल्कुल हड़प्पीय साइट है, ये आपको पता होना चाहिए। अच्छा, यह एक हड़प्पीय साइट है, तो इसकी खोज किसने की थी, ये क्वेश्चन आपके लिए इंपॉर्टेंट बन जाता है। तो देखो इसकी खोज किसने की थी, यहाँ पर भी कंफ्यूजन पैदा होता है। तो पहले तो आपको नोट रखना है कि 1951, 1951 अम-, अमलानंद घोष ने जो है तो इसकी खोज की थी, और उसके बाद जाकर के 1960, 1960 में जो है तो बीबी लाल और बी के थापर ने इसकी खोज की थी। अच्छा, कालीबंगा देखो एक हड़प्पीय स्थल है, तो यहाँ से कुछ ना कुछ जो है, है तो खुदाई से प्राप्त हुआ होगा। तो देखो क्या क्या यहाँ से खुदाई से प्राप्त हुआ है। तो एक तो देखो अग्निकुंड या फिर जिसको हम हवन कुंड कहते हैं, तो ये यहाँ से मिला है। काली चूड़ियाँ यहाँ से मिली है, भूकंप के प्रमाण यहाँ से मिले हैं, जुते हुए खेत के साक्ष्य यहाँ से मिले हैं, नक्काशीदार ईंटें यहाँ से मिली है। तो ये सारे के सारे जो है तो वहाँ से मिले हैं, तो ये आपको बिल्कुल नोट रखना है। अच्छा, यहाँ पे, अ, यहाँ पर हमने बात की कालीबंगा की। कई बार आपसे पूछा जाता है कि हड़प्पा की खोज किसने की थी, तो हड़प्पा की खोज की थी दयाराम साहनी ने। कब की थी? 1921। और मोहनजोदड़ो की खोज किसने की थी? तो राखलदास बनर्जी ने की थी 1922 में, 1922 में। फिर देखो आपसे क्वेश्चन पूछा जाता है कि सिंधु घाटी सभ्यता का सबसे उत्तरी स्थल कौन सा है? तो सबसे उत्तरी स्थल था मांदा, जो कि कहाँ पर पड़ता है? जम्मू कश्मीर में। और किस नदी के किनारे? तो यह द, तो यह पड़ता है चिनाब नदी के किनारे। और सबसे पूर्वी स्थल कौन सा है सिंधु घाटी सभ्यता का? तो वो है आलमगीरपुर। किस नदी के किनारे? हिंडन नदी के किनारे। और कहाँ पर पड़ता है? उत्तर प्रदेश में। और सबसे दक्षिणी स्थल कौन सा है? तो वो है दाइमाबाद, और यह महाराष्ट्र में पड़ता है। और किस नदी के किनारे यह स्थित है? तो यह प्रवर या फिर गोदावरी नदी के किनारे स्थित है। और सबसे पश्चिमी स्थल कौन सा है सिंधु घाटी सभ्यता का? तो वो है सुतका गैंडोर, जो कि कहाँ पर पड़ता है? बलूचिस्तान, पाकिस्तान में पड़ता है। और किस नदी के किनारे है? तो यह दास्क नदी के किनारे है। तो ये कुछ बेसिक से पॉइंट्स मैंने आपको बता दिए, ये बहुत बार एग्जाम में बनते हैं। क्वेश्चन नंबर 122 की बात करें, who among the following belongs to the republican class. तो निम्न में से कौन गणतंत्रीय वर्ग से संबंधित है? अब देखो यहाँ पर सिंपल सा क्वेश्चन क्या पूछा गया है, यहाँ पर मैं आपको बता दूं, यहाँ पर सिंपल पूछा गया है कि कौन सा महाजनपद गणतंत्र था। तो देखो गणतंत्र कौन था? तो वो था मल्ल। ऑप्शन बी देखो यहाँ पर बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा, मल्ल महाजनपद एक गणतंत्र जन, जनपद था, तो ये आपको पता होना चाहिए। अच्छा, हमारे इंडिया में है जो है तो टोटल महाजनपद कितने थे? तो देखो प्राचीन जो भारत था उसमें टोटल महाजनपद थे 16। कितने थे? 16। और उन्हीं 16 में से एक था मल्ल। तो मल्ल की कैपिटल क्या थी? ये क्वेश्चन बहुत बार एग्जाम में बनता है। तो देखो इसकी राजधानी थी कुशीनगर। क्या थी? कुशीनगर। अब देखो जैसे हम इंडिया को रिप्रेजेंट करते हैं एज ए न्यू दिल्ली, हम इंडिया को कहते हैं न्यू दिल्ली। वैसे ही देखो मल्ल को कह-, कहा जाता है कुशीनगर। तो देखो कई बार ऑप्शन में मल्ल नहीं दिया गया होता, ऑप्शन में दिया गया होता है कुशीनगर, तो वहाँ पर आपको कुशीनगर टिक करना है। ओके, तो ये भी पॉइंट आपके लिए इंपॉर्टेंट है, ये भी आपको नोट रखना है। अच्छा, ये तो हमने बात कर ली मल्ल की। देखो कई बार आपसे पूछा जाता है कि पूरे विश्व में पहला गणतंत्र महाजनपद कौन सा था। तो देखो पूरे विश्व की अगर बात आएगी तो पूरे विश्व में पहला गणतंत्र महाजनपद था वज्जी महाजनपद। ओके, और वज्जी महाजनपद की कैपिटल क्या थी, इसकी राजधानी क्या थी, तो इसकी राजधानी थी वैशाली। तो ये भी आपको नोट रखना है। अच्छा, ऑप्शन ए में देकर के रखा है वत्स महाजनपद, तो वत्स महाजनपद की कैपिटल क्या थी, तो उसकी कैपिटल थी कौशाम्बी। ऑप्शन सी में देकर के रखा है मगध, तो मगध की कैप-, कैपिटल क्या थी, तो उसकी कैपिटल थी राजगृह या फिर गिरिब्रज। और ऑप्शन डी में देकर के रखा है पांचाल, तो पांचाल की कैपिटल थी अहिछत्र। ऑप्शन बी का मैंने आपको बता दिया, मल्ल की कैपिटल क्या थी, मल्ल की कैपिटल थी कुशीनगर। अच्छा, एक और इंपॉर्टेंट महाजनपद है वो कौन सा है, तो वो है चेदी महाजनपद। तो चेदी महाजनपद की कैपिटल क्या है, ये क्वेश्चन पूछा गया था, इसकी कैपिटल क्या है ये आप नीचे कमेंट्स में बता दो। अगले क्वेश्चन की बात करें, who were the greatest competitors of the Satavahanas, तो सातवाहनों के सबसे बड़े प्रतिस्पर्धी कौन थे, तो वो थे शक। ऑप्शन ए देखो यहाँ पर बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा। अब देखो सातवाहनों की यहाँ पे बात की गई है, तो सातवाहन वंश की स्थापना किसने की थी, तो सातवाहन वंश की स्थापना की थी सिमुक ने, और कब की थी, तो साठ ईसा पूर्व यानी कि साठ बीसी में इसने स्थापना की थी। अच्छा, कई बार आपसे पूछा जाता है कि किस वंश के समय जो सिक्के थे वह शीशे के बने होते थे, लेड के बने होते थे, तो वो बने होते थे सातवाहनों के समय। ये पॉइंट आपके लिए इंपॉर्टेंट है, ये बहुत बार एग्जाम में क्वेश्चन बनता है। कई बार आपसे पूछा जाता है कि ब्राह्मणों को भूमि दान देने का प्रारंभ किस वंश के शासकों ने किया था, तो देखो भू-, ब्राह्मणों को भूमि दान देने का प्रारंभ भी सातवाहनों के समय ही शुरू हुआ था। ये भी पॉइंट आपके लिए इंपॉर्टेंट है। और एक मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन अक्सर एग्जाम में बन रहा है कि सामंती जो व्यवस्था थी, तो सामंती व्यवस्था का प्रारंभिक रूप हमें कहाँ पर देखने को मिलता है, तो देखो सात सामंती व्यवस्था का प्रारंभिक रूप भी हमें जो है तो सातवाहनों के समय ही देखने को मिलता है। तो ये सारे के सारे इंपॉर्टेंट पॉइंट्स आपको सातवाहनों के बारे में नोट रखने हैं। अच्छा, यहाँ पर देखो पूछा गया था कि सातवाहनों के समय सबसे बड़े प्रतिस्पर्धी कौन थे, तो वो थे शक। तो शकों से भी एक क्वेश्चन पूछा जाता है। क्वेश्चन क्या पूछा जाता है, पूछा जाता है कि कहाँ के राजा ने शकों को पराजित किया था। तो देखो कहाँ का राजा था, तो वह उज्जैन का राजा था। और जब उसने शकों को पराजित किया था तो बाद में उसने विक्रमादित्य की उपाधि भी धारण की थी। तो ये भी पॉइंट आपको यहाँ पर नोट रखना है। क्वेश्चन नंबर 124 की बात करें, Kalhana wrote Rajatarangini in which century, तो कल्हण ने राजतरंगिणी किस शताब्दी में लिखी थी, तो यह किस शताब्दी में लिखी थी, तो बारहवीं शताब्दी में लिखी थी। ऑप्शन डी देखो यहाँ पर बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा। अगर एग्जैक्ट डेट अगर आपसे पूछी जाए, जाएगी तो 1148 ईस्वी में जो है तो कल्हण ने राजतरंगिणी लिखी थी। ये पॉइंट आपको बिल्कुल नोट रखना है। अच्छा देखो कल्हण के बारे में एक दो पॉइंट्स आपको नोट रखने हैं। पहला पॉइंट कि कल्हण जो है तो किसके दरबारी कवि थे, तो देखो कल्हण किस राजा के दरबारी कवि थे, तो ये हर्ष के दरबारी कवि थे। और हर्ष कौन था, तो ये हर्ष जो है तो कश्मीर का एक राजा था। अच्छा, हर्ष जो है तो किस वंश का एक राजा था, तो ये पॉइंट आपके लिए इंपॉर्टेंट है, यह लोहार वंश का एक राजा था। ये पॉइंट आपके लिए इंपॉर्टेंट है, ये बहुत बार एग्जाम में क्वेश्चन बन रहा है। अच्छा, ये तो हमने बात कर ली। देखो कल्हण ने कौन सी पुस्तक लिखी है, राजतरंगिणी। अच्छा, शूद्रक ने कौन सी पुस्तक लिखी है, ये आप नीचे कमेंट्स में बता दो। इसकी जो बुक है वो बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, बहुत बार एग्जाम में बनती है। अगले क्वेश्चन की बात करें, the lone conquest during the reign of Jalaluddin Khilji was that of, तो जलालुद्दीन खिलजी के शासनकाल के दौरान अकेली विजय थी। अब देखो यहाँ पर मैं आपको हर बार बताता हूँ सल्तनत सल्तनत काल। तो सल्तनत काल कितने वंशों को मिलाकर बनता है? तो यह टोटल पाँच वंशों को मिलाकर के बनता है। वो पाँच वंश कौन कौन से हैं? तो वो हैं गुलाम वंश, उसके बाद आता है खिलजी वंश, उसके बाद आता है तुगलक वंश, उसके बाद आता है सैयद वंश और उसके बाद लोधी वंश। तो यहाँ पर मैंने बात की खिलजी वंश की। तो देखो खिलजी वंश की ही यहाँ पे बात हो रही है इस क्वेश्चन में। यहाँ पर आपसे पूछा जा रहा है कि जलालुद्दीन खिलजी के शासनकाल के दौरान अकेली विजय थी। अब ये जो खिलजी वंश था, खिल खिलजी वंश की स्थापना किसने की थी? तो यह जलालुद्दीन खिलजी ने ही की थी। और की कब थी? तो बारह सौ नब्बे में इसने स्थापना की थी। कब की थी? बारह सौ नब्बे में। अब देखो यहाँ पर सिंपल सा आपसे पूछा गया है कि जलालुद्दीन खिलजी के शासनकाल के दौरान उसने जो है तो अकेली विजय कहाँ पर पाई थी? सिर्फ और सिर्फ उसने विजय पाई थी मंडावर में। ऑप्शन डी देखो यहाँ पर बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा। अब देखो आप पूछोगे कि मंडावर है कहाँ पर? तो देखो मंडावर है राजस्थान में। ये पॉइंट आपको यहाँ पर बिल्कुल नोट रखना है। देखो कई बार आपसे पूछा जाता है कि खिलजी वंश का शासनकाल कब से कब तक था? तो मैंने आपको बताया कि जलालुद्दीन खिलजी ने जो है तो खिलजी वंश की स्थापना की थी बारह सौ नब्बे में। और आप सभी को पता है जलालुद्दीन खिलजी के बाद दिल्ली की गद्दी पर कौन बैठा था? तो वो बैठा था अलाउद्दीन खिलजी। कब बैठा था? बारह सौ छियानवे में। लेकिन देखो अगर खिलजी वंश का शासनकाल पूछेंगे तो बारह सौ नब्बे से लेकर के जो है तो तेरह सौ बीस तक खिलजी वंश का शासनकाल रहा था दिल्ली की गद्दी पर। लगभग आप कह सकते हो कि तीस साल तक जो है तो खिलजी वंश का शासनकाल रहा था। तो ये भी पॉइंट आपके लिए इंपॉर्टेंट है। अच्छा, मैंने आपको यहाँ पर बताया अलाउद्दीन खिलजी के बारे में। अलाउद्दीन खिलजी के बारे में हम बहुत से क्वेश्चंस हर बार डिस्कस करते हैं। तो आज हम एक नया क्वेश्चन डिस्कस करेंगे जो कि क्वेश्चन बन रहा है। तो क्वेश्चन क्या बन रहा है? जो चित्तौड़ किला था, तो चित्तौड़ किले पर अलाउद्दीन खिलजी ने कब कब्जा किया था? देखो आप सभी को पता है कि जो चित्तौड़ किला था उस समय जो है तो चित्तौड़ का राजा कौन था? तो वो था रतन सिंह। आप सभी ने जो है तो पद्मावत मूवी देखी हुई है। रतन सिंह की ही पत्नी कौन थी? तो वो थी पद्मावती। तो यहाँ पर आपसे सिंपल सा पूछा गया है कि चित्तौड़ किले पर कब्जा जो है तो अलाउद्दीन खिलजी ने कब किया था? तो देखो रतन सिंह को हरा करके कब किया गया था? तो तेरह सौ तीन में। देखो डेट्स आपके लिए इंपॉर्टेंट है, डेट्स आपको पता नहीं होती तो जो डेट्स अक्सर एग्जाम में पूछी जाती हैं, तो ये भी आपको नोट रखना है कि तेरह सौ तीन ईस्वी में जो है तो चित्तौड़ किले पर कब्जा किया था अलाउद्दीन खिलजी ने। ओके, अगले क्वेश्चन की बात करें। क्वेश्चन हमारा वन ट्वेंटी सिक्स है। The Maratha kingdom in Aurangzeb's time was not led by. तो औरंगजेब के समय मराठा राज्य का नेतृत्व नहीं किया था तो वो शाहजी ने नहीं किया था। ऑप्शन डी देखो यहाँ पर बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा। आपसे क्वेश्चन क्या पूछा जाता है? आपसे क्वेश्चन पूछा जा, जाता है मराठा साम्राज्य का संस्थापक, तो वो कौन था? तो वो था शिवाजी। अब देखो ये शाहजी कौन थे? ये जो ऑप्शन डी में देकर के रखे हैं तो शाहजी थे शिवाजी के पिता। ये पॉइंट आपके लिए इंपॉर्टेंट है। शाहजी भोंसले कौन थे? तो वो थे शिवाजी के पिता। अब देखो यहाँ पर क्वेश्चन क्या क्या पूछा जाता है वो मैं यहाँ पर आपको बता देता हूँ। शिवाजी से एक दो क्वेश्चन पूछे जाते हैं। क्वेश्चन आपसे पूछा जाता है कि शिवाजी ने मुगलों के केंद्र सूरत को कब कब लूटा था, यानी कि डेट्स आपके लिए इंपॉर्टेंट है। तो कब लूटा था? एक तो सोलह सौ चौंसठ में और एक सोलह सौ सत्तर में। ये डेट्स देखो दोनों की दोनों आपके लिए इंपॉर्टेंट है, ये बहुत बार एग्जाम में बनती हैं। कई बार आपसे पूछा जाता है कि अफजल खां की हत्या किसने की थी, तो ये शिवाजी नहीं की थी, ये भी पॉइंट आपको नोट रखना है। अच्छा, चौथ और सरदेशमुखी नामक कर किसने चलाए थे, तो ये भी शिवाजी ने ही चलाए थे। तो ये कुछ बेसिक से पॉइंट्स मैंने आपको यहाँ पर बता दिए। अगले क्वेश्चन, Who provided help and cooperation to Raja Ram Mohan Roy in his educational project? तो राजा राम मोहन राय को उनकी शैक्षणिक परियोजना में सहकार तथा सहायता किसने दी थी? तो वो था David Hare. David Hare option A यहाँ पर करेक्ट हो जाएगा। डेविड हेयर के सहयोग से ही जो है तो कलकत्ता में हिंदू कॉलेज की स्थापना किसने की थी? तो राजा राम मोहन राय ने की थी। अब देखो राजा राम मोहन राय से कुछ क्वेश्चन बनते हैं, वो सारे के सारे हम यहाँ पर डिस्कस करेंगे। अब देखो कई बार आपसे पूछा जाता है कि ब्रह्म सभा की स्थापना किसने की थी या फिर ब्रह्म समाज की स्थापना किसने की थी? तो राजा राम मोहन राय ने ही की थी। कब की थी? 20 अगस्त 1828 को जो है तो ब्रह्म सभा की स्थापना की गई थी। ये पॉइंट आपको नोट करना है। फिर आपसे क्वेश्चन पूछा जाता है जाता है कि तोहफत उल मुहदीन नामक पुस्तक किसने लिखी है? तो ये भी राजा राम मोहन राय ने लिखी है। फिर आपसे पूछा जाता है प्रिसेप्ट्स ऑफ जीसस नामक पुस्तक किसने लिखी है? तो ये भी राजा राम मोहन राय ने लिखी है। फिर आपसे क्वेश्चन पूछा जाता है संवाद कौमुदी नामक पत्रिका का प्रारंभ किसने किया था? तो ये भी राजा राम मोहन राय ने ही किया था। फिर आपसे पूछा जाता है मीरात उल अखबार का प्रकाशन किसने किया था? तो मीरात उल अखबार का प्रकाशन भी राजा राम मोहन राय ने ही किया था। और आप सभी को पता है कि राजा राम मोहन राय के प्रयासों से ही जो है तो अठारह सौ उनतीस में, डेट आपके लिए इंपॉर्टेंट है, देखो अठारह सौ उनतीस में लॉर्ड विलियम बेंटिक ने सती प्रथा पर रोक लगा दी थी, तो ये भी आपको नोट करना। अच्छा, सती प्रथा पर रोक लगाई थी किस नियम के तहत रोक लगाई थी, ये आपके लिए इंपॉर्टेंट है। ये आप नीचे कमेंट्स में बताओ कि किस नियम के तहत जो है तो लॉर्ड विलियम बेंटिक ने अठारह सौ उनतीस में सती प्रथा पर रोक लगाई थी, ये आप नीचे कमेंट्स में बता दो। अगले क्वेश्चन की बात करें, क्वेश्चन हमारा वन ट्वेंटी एट है, Wavell plan was given in the year. तो वेवल प्लान किस वर्ष दिया गया था? तो ऑप्शन बी यहाँ पर करेक्ट हो जाएगा 1945। अगर एग्जैक्ट डेट की अगर बात की जाएगी तो 14 जून, 14 जून 1945 ये आपके लिए इंपॉर्टेंट है। बाकी अभी तक अगर आपने हमको टेलीग्राम और Instagram पे फॉलो नहीं किया है तो वहाँ पर जाकर फॉलो कर ले, लिंक देखो आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। बाकी देखो लिंक कई बार चलता नहीं है तो आपको सिंपली टेलीग्राम पे जाना है और at the rate let's prepare to search करना है, आपको हमारा चैनल मिल जाएगा। उसी प्रकार आपको इंस्टा पे जाकर के Letsprepare2together सर्च करना है। अगले क्वेश्चन की बात करें, सो क्वेश्चन नंबर 149 आप स्क्रीन पर देख सकते हो, सती प्रथा का सर्वप्रथम प्रमाण जो है तो भारत में कब मिला था? तो ये मिला था 510 ईस्वी में। ऑप्शन ए देखो यहाँ पर बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा। और यह किस अभिलेख में मिला था? तो यह भानुगुप्त के एरन अभिलेख में मिला था। और कब मिला था? 510 ईस्वी में। ये डेट आपके लिए इंपॉर्टेंट है, ये डेट अक्सर एग्जाम में देखो पूछी जाती है। क्वेश्चन हमारा 150 है, नागानंद हो गई, रत्नावली हो गई और प्रियदर्शिका हो गई, इन ना, इन नाटकों की रचना किसने की थी? ये मैंने आपको बहुत बार बताया हुआ है। तो ये रचना की थी हर्षवर्धन ने। ऑप्शन डी देखो यहाँ पर बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा। हर्षवर्धन कौन थे? तो हर्षवर्धन जो है तो पुष्यभूति या फिर वर्धन वंश के राजा थे। और हर्षवर्धन के बारे में एक क्वेश्चन पूछा जाता है कि इनके दरबारी कवि कौन थे? तो देखो इनके दरबारी कवि थे बाण भट्ट। अच्छा, बाण भट्ट ने किन किन पुस्तकों की रचना की थी ये आप नीचे कमेंट्स में बता दो, मैंने आपको बहुत बार बताया हुआ है। क्वेश्चन हमारा वन फिफ्टी वन है। राष्ट्रकूट वंश की स्थापना किसने की थी? तो ये की थी दंती दुर्ग ने। 151 का देखो ऑप्शन ए करेक्ट हो जाएगा। और कब जो है तो इसने स्थापना की थी? तो सात सौ बावन ईस्वी में। सात सौ बावन ईस्वी में राष्ट्रकूट वंश की स्थापना की गई थी दंती दुर्ग के द्वारा। और राजधानी कहाँ पर इसने स्थापित की थी? तो राजधानी इसने मान्य खेती या फिर वर्तमान आप कह सकते हो शोला शोलापुर के नज़दीक स्थापित की थी। अच्छा, वर्तमान शोलापुर पड़ता कहाँ पर है? तो यह महाराष्ट्र में पड़ता है, ये भी आपको नोट रखना है। अगला क्वेश्चन, चंदेल वंश की राजधानी कहाँ पर थी? पहले तो आपको पता होना चाहिए चंदेल वंश की स्थापना किसने की थी। तो चंदेल वंश की स्थापना की थी नन्नुक ने, और कब की थी? 831 ईस्वी में। चंदेल वंश की राजधानी कहाँ पर थी? तो ये भी आपको नोट रखना है, यह थी खजुराहो में। ऑप्शन ए देखो यहाँ पर बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा। अगला क्वेश्चन, तराइन का पहला युद्ध कब हुआ था? अब देखो तराइन का पहला युद्ध हुआ था ग्यारह सौ इक्यानवे में। ऑप्शन बी देखो यहाँ पर बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा। अब देखो ये तो हमने बात कर ली तराइन के पहले युद्ध की, और यह किन किन के बीच में हुआ था? तो यह पृथ्वीराज चौहान और मोहम्मद गौरी के बीच में हुआ था, और इसमें विजय किसको प्राप्त हुई थी? तो पृथ्वीराज चौहान जो है तो जीत गए थे इसमें। और तराइन का दूसरा युद्ध कब हुआ था? तो तराइन का दूसरा युद्ध हुआ था ग्यारह सौ बानवे ईस्वी में, और उसमें किसको जीत प्राप्त हुई थी? तो उसमें जो है तो मोहम्मद गौरी को जीत प्राप्त हुई थी। तो ये भी आपको पॉइंट नोट रखना है। अगले क्वेश्चन की बात करें, अपने विरोधियों की समाप्ति के लिए किस शासक ने लौह एवं रक्त की नीति अपनाई थी? तो वो था बलबन। ऑप्शन बी देखो यहाँ पर बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा। अब देखो बलबन के बारे में बहुत सारे क्वेश्चंस बनते हैं, वो सारे के सारे हमने पहले डिस्कस किए हुए हैं। आज हम सिंपल से क्वेश्चन देखेंगे। एक तो सिजदा प्रथा हो गई, एक तो हो गई पैबोस प्रथा। तो सिजदा प्रथा और पैबोस प्रथा का प्रारंभ किसने किया था? तो बलबन ने ही किया था। उलूग खां की उपाधि जो है तो किसको दी गई थी? तो उलूग खां की उपाधि भी बलबन को दी गई थी। और किन्होंने दी थी? तो इसके दामाद ने दी थी। उस दामाद का नाम क्या था? नसीरुद्दीन महमूद। तो ये भी पॉइंट आपके लिए इंपॉर्टेंट है। अगला क्वेश्चन, महाराष्ट्र में भक्ति आंदोलन के प्रमुख संत कौन थे? अब देखो महाराष्ट्र की यहाँ पे बात की गई है, तो महाराष्ट्र में जो है तो प्रचार करने वाले प्रमुख संत कौन कौन से थे वो आपको पता होना चाहिए। तो देखो मैं आपको सिंपल सा बता देता हूँ। एक तो आपको नोट रखना है नाम ज्ञानदेव, उसके बाद आपको नोट रखना है नाम एकनाथ, और उसके बाद तुकाराम, और उसके बाद कौन नाम नोट रखना है, उसके बाद बस ये तीन चार नाम आपको यहाँ पर नोट रखने हैं। तो यहाँ पर देखो महाराष्ट्र में भक्ति आंदोलन के प्रमुख संत कौन थे? तो वो हो जाएगा option D Namdev. Option D देखो यहाँ पर बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा। ज्ञान नामदेव हो गया, ज्ञानदेव हो गया, एकनाथ हो गया और तुकाराम हो गए। ये चार नाम आपको बिल्कुल नोट रखने हैं महाराष्ट्र में भक्ति आंदोलन के बारे में। ओके, तो देखो गाइज ये थे हमारे कुछ क्वेश्चंस। I hope वो वीडियो आपको इन्फॉर्मेटिव लगी होगी। अगर वीडियो अच्छी लगी है तो जरूर से इसे लाइक करें, शेयर करें, चैनल को सब्सक्राइब करें। साथ में हमें Instagram और टेलीग्राम पे फॉलो करना बिल्कुल भी ना भूलें। तो चलिए मिलते हैं अब अगली वीडियो में। Till then take care.